तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करते हैं Iconic Scene की। लेकिन सबसे पहले भाई हमें ये समझना चाहिए कि Iconic Scene होता क्या है। Iconic Scene जो है वो फिल्म में भी हो सकता है, साथ के साथ लिटरेचर में भी हो सकता है। Iconic Scene जो है वो कहानी का ऐसा सीन होता है जिसमें कि वो पूरी कहानी को एक नया मोड़ देता है। वो एक लाजवाब सीन होता है। ऐसा लगता है कि पूरी कहानी जो है उसी सीन पर सिमट आई है या फिर उसी सीन के होने के लिए ही पूरी अगली और पिछली कहानी हुई है, ऐसा वो सीन होता है। तो बहुत ही शानदार सीन होता है वो। अब <clears throat> हम देखें कि आज हम जिस सीन की बात करने वाले हैं ये रूस के महान लेखक जो Leo Tolstoy हैं उनके नोवेल Anna Karenina से है। ये नोवेल जो है वो 1877 में पब्लिश्ड हुआ था और ये इस किताब के पार्ट 3 में होता है। तो हम ये देखते हैं कि भाई इस कहानी का जो हीरो है उसका नाम है कॉन्स्टेंटिन Levin. आ, उसके चाहने वाले उसे कोस्त्या के नाम से भी पुकारते हैं। तो Levin जो है वो रूस के देहाती इलाके में रहता है और बहुत बड़ी ज़मीन का जो है वो मालिक है। हाँ, तो एक दिन जो है वो अ, अपने अ, जो उसके किसान हैं उनसे खेती-बाड़ी करवा रहा होता है। तो जब खेती-बाड़ी अ, करवा रहा होता है तो वहाँ पर जो किसानों की बीवियाँ होती हैं वो भी काम कर रही होती हैं। तो एक किसान जो है उसकी जो बीवी होती है वो फसलों को जो है ढेर लगा रही होती है। तो वो उसे थोड़ी तकलीफ़ होती है अ, फसलों का ढेर लगाने में। तो उसका जो शौहर है दूर से इस चीज़ को देख लेता है और वो उसके नज़दीक आता है और उसके काम में जो है वो उसका हाथ बटाता है। Levin इस चीज़ को जो है वो दूर से देख रहा होता है कि हाँ ये तो सही है, और अपने दिल में वो कुछ ऐसा महसूस करता है जिससे कि हमें पता चलता है कि शायद उसकी ज़िंदगी में जो है वो किसी चीज़ की कमी है, यानी उसे भी हमसफ़र की तलाश है। तो यहाँ ये चीज़, ये सीन जो है ना बहुत ही लाजवाब है। फिर होता क्या है कि <clears throat> वो जो औरतें काम कर रही हैं, जैसे जैसे शाम ढल रही है और जैसे जैसे काम पूरा हो रहा है, वो एक गाना जो है वो गाना शुरू कर देती हैं और फिर धीरे धीरे काम ख़त्म हो जाता है और गाना जो है उनका चलता रहता है और सभी औरतें जो हैं वो अपने घर की तरफ चलने लगती हैं और उनके पीछे उनके शौहर जो हैं, यानी जो मज़दूर हैं, किसान हैं, वो भी उनके पीछे पीछे घर चलने लगते हैं। Levin जो है वो उसका घर वहाँ से थोड़ी दूर है, तो वो क्या करता है कि फसलों एक के एक ढेर पे जो है वो थोड़ी देर के लिए बैठ जाता है। लेकिन वो बैठ गया था तो बैठते ही जो है उसे नींद आ जाती है और वो वहाँ सो जाता है। और चारों तरफ रात की ही आवाज़ होती है। अचानक उसकी आंख खुल जाती है और वो किसी के बारे में सोचता है और सोचता ही रहता है। फिर सितारों के आसमान में ना होने से उसे पता चलता है कि भाई सवेरा हो गया है और उसे घर की तरफ जो है वो रुख करना चाहिए। वो पास ही की सड़क पर जाता है और ज़मीन को देखते हुए चलने लगता है।
तो होता क्या है कि दूर से जो है वो घंटियों की आवाज़ आने लगती है। तो वो सोचता है कि कौन कौन हो सकता है? हम्म और साथ के साथ वो ये भी सोच रहा है कि भाई ज़िंदगी में जो है उसका जीने का कोई मतलब नहीं है है ना? उसकी ज़िंदगी जो है वो ऐसे ही बेकार जा रही है। वो किसानों के साथ अपनी ज़िंदगी बिताता है, उनके भले के बारे में सोचता है, लेकिन उसकी खुद की ज़िंदगी जो है वो उससे मुतमईन नहीं है, उससे सेटिस्फाइड नहीं है। तो घंटियों की आवाज़ जो है एकदम नज़दीक आती जा रही है, साथ के साथ वो ये भी सोच रहा है कि कौन हो सकता है और साथ के साथ ये भी कंटेम्पलेट कर रहा है कि उसकी ज़िंदगी का मतलब क्या है। हम्म तो धीरे धीरे जो सामने से गाड़ी आ रही है, अब गाड़ी के यहाँ कहने का मतलब है कि भाई उस वक्त रूस में जो है गाड़ी का मतलब है एक तरह की बग्घी जिसे घोड़े के द्वारा जो है वो चलाया जाता है, तो उसमें पीछे बैठने की जगह होती है। अब पीछे बैठने की जगह जो है वो इस तरह की नहीं होगी जैसे कि हिंदुस्तान में होती है कि भाई तांगा है है ना, और खुला है, तो वो ऐसा नहीं होता। एरिस्टोक्रेट्स जब उसमें बैठते हैं तो वो शानदार बग्घी होती है और काफ़ी सजी होती है जिसमें मिरर भी होते हैं, यानी शीशे भी होते हैं। तो ऐसा समझ लीजिए कि आजकल की जो फर्निश्ड कार होती हैं उसी तरीके से पुराने वक्त की जो है वो बग्घी हुआ करती थी। बस फ़र्क इतना है कि आज जो गाड़ियाँ हैं वो मोटर से चलती हैं, हम्म, इंजन से चलती हैं, पिछली जो है वो घोड़े उन्हें चलाते थे। तो वो बग्घी जो है वो धीरे धीरे Levin के करीब आती है और Levin जो है वो ज़मीन को देखते हुए, सोचते हुए, अपनी ज़िंदगी की फ़िक्र करते हुए वो चलता रहता है कि आखिर उसकी ज़िंदगी का मतलब क्या है कि वो ऐसे ही जिए जा रहा है। तो जबकि गाड़ी जो है वो बिल्कुल एकदम उसके पास से गुज़र के गायब ही हो जाएगी, तभी उसकी नज़र जो है वो अंदर बग्घी के पड़ती है। उसे दिखता क्या है कि बग्घी में एक तरफ एक बुज़ुर्ग औरत बैठी है और दूसरी तरफ एक खूबसूरत लड़की बैठी है जिसके बाल जो हैं वो हवा से उड़ रहे हैं और साथ में जो है वो अपने हाथ में जो है जो नाइट कैप होता है वो उसे लिए बैठी है। और Levin उसे देखते ही जो है उसकी आंखें एकदम चमक जाती हैं और ख़ुशी की लहर जो है वो उसके दिल में दौड़ जाती है। और जिस वक्त Levin की नज़र उस लड़की पर पड़ती है उसी वक्त उस लड़की की नज़र भी उस पर पड़ती है और वो भी उसे देखकर मुस्कुराती है। तो वो लड़की है कौन जिसने Levin की ज़िंदगी में जो है वो खुशी ला दी, साथ के साथ Levin ने उस लड़की की ज़िंदगी में खुशी ला दी, तो है कौन वो? और फिर उसके बाद ना तो वो आपस में बात करते हैं और ना ही कुछ कहते हैं और गाड़ी ऐसे ही चलती जाती है और Levin ठहरे हुए जो है एक टक उसे देखता रहता है और धीरे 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 गाड़ी की आवाज़ जो है वो धीमी होती जाती है और गाड़ी चली जाती है। और Levin जो है वो अब ज़मीन की तरफ नहीं देखता बल्कि आसमान की तरफ देखता है। और आज तो मौसम भी बहुत शानदार है, तो वो देखता है कि भाई दो बादल जो हैं वो दूर से धीरे धीरे आपस में जो है आके मिल जाते हैं और एक रंगीन ऑरा जो है वो आसमान में फैल जाता है।
तो अब वो खुश है और बड़ी तेज़ी से तेज़ी से जो है वो घर की तरफ जाता है। तो ये सीन बहुत ही लाजवाब है और इस सीन से जो है ना इस नॉवल की पूरी कहानी ही बदल जाती है। तो लेकिन इसको समझने के लिए भाई हमें थोड़ा सा पीछे की तरफ जाना चाहिए कि Levin कौन है और वो जो लड़की उस बग्घी में बैठी थी वो कौन है और उनका आपस में क्या रिश्ता है। तो Levin जो है वो भाई देहात में रहता है और बहुत बड़ा ज़मींदार है। हालांकि वो कुछ वक्त पहले मॉस्को में भी रहता था। तो जब वो मॉस्को में रहता था रहता था तो किसी के घर जाया करता था और वो कोई और नहीं बल्कि वो जो लड़की है और उनकी माँ है वो उन्हीं के घर जाया करता था। तो वो जो लड़की है उसका नाम Kitty है, आ, उसका असली नाम कैटरीना है, कैटरीना अलेक्जेंड्रोवना, ठीक है। और वो जो दूसरी बुज़ुर्ग औरत बैठी थी बग्घी में वो उसकी माँ है। तो Levin जब मॉस्को में रहता था तो उनके घर जाया करता था। Levin की माँ बचपन में ही गुजर जाती है, तो इस वजह से उसे उनके घर जाना बहुत अच्छा लगता है क्योंकि वहाँ बहुत सारी औरतें हैं और वो उन औरतों से जो है एक गहरा रिश्ता जो है महसूस करता है। यानी कैटरीना यानी Kitty की मॉम से भी, साथ के साथ Kitty से और उसकी बड़ी बहन Dolly से, जिसका नाम डारिया अलेक्जेंड्रोवना है। तो शुरू में जब वो उनके घर जाता है, है ना, जब वो मॉस्को में पढ़ता है तो ये सोचता है कि कहीं ना कहीं कुछ कुछ ना कुछ तो संबंध जो है उसका इस घर से बना रहना चाहिए। तो Levin जब मॉस्को में पढ़ता है तो Dolly का जो बड़ा भाई होता है वो उन्हीं के Levin के साथ ही वहाँ पढ़ता है, जिस वजह से उनका रिश्ता जो है ये बन जाता है। तो Levin शुरू में सोचता है कि भाई इस इनके घर से कुछ संबंध होना चाहिए, तो कहीं ना कहीं कुछ आ, आ, मतलब एक ऐसा रिश्ता होना चाहिए ना जो जिससे उसका आना जाना लगा रहे, क्योंकि उसका खुद का कोई परिवार नहीं और वो हमेशा से ये सोचता रहा है कि उसका भरा पूरा परिवार होगा, उसकी बीवी होगी, उसके बच्चे होंगे, मतलब वो चाहता है एक पारिवारिक ज़िंदगी, एक फैमिली, है ना। जबकि वो खेतों से आ, काम करके वापस आए तो उसकी बीवी उसका इंतज़ार करती हो, उसके बच्चे जो हैं उसकी तरफ भागें, ये सब वो अपनी ज़िंदगी में चाहता है, जो कि उसे हकीकत में कभी मिला नहीं। उसकी हमेशा से यही तमन्ना थी कि उसका एक परिवार हो। तो फिर सबसे पहले वो ये सोचता है कि वो Dolly को जो है अपने दिल की बात कहे, यानी Kitty की जो बड़ी बहन है। लेकिन Dolly से इस बात का वो इजहार करता, उससे ही पहले Dolly का जो है वो रिश्ता हो जाता है और जिससे होता है उसका नाम होता है Stepan Oblonsky. तो Stepan Oblonsky बहुत ही आलसी आदमी है और उसका खुद किसी दूसरी औरत से चक्कर चलता है, तो वो मैं बाद में बताऊंगा।
फिर जब डॉली की शादी स्तेपान ओब्लोंस्की से हो जाती है तो उसे लगता है कि शायद अब Kitty से जो है उसे शादी का प्रस्ताव जो है वो रखना चाहिए। तो फिर <clears throat> कुछ काम के लिए वो देहात जाता है, यानी कंट्री साइड जाता है। फिर आके वो सोचता है कि अब जब वो मॉस्को जाएगा तो ज़रूर प्रपोज़ करेगा। ये पीछे की कहानी मैं बता रहा हूँ। तो फिर वो मॉस्को आता है और वहाँ पर Kitty को प्रपोज़ करने के लिए जो है वो जाता है। तो जब उसके घर जाता है तो उसे पता चलता है कि वो स्केटिंग करने गई है और वो स्केटिंग फील्ड में जाता है और उसे दूर से ही देखता है और वो बहुत ही खूबसूरत <laughs> लग रही होती है, सब लोग उसे ही देख रहे होते हैं। तो Levin वहाँ उसे प्रपोज़ नहीं करता बल्कि उसके घर जाता है। तो अगले दिन जब वो उसके घर जाता है तो Kitty जो है वो बहुत शानदार मेज़ के किनारे एक कुर्सी पर बैठी रहती है और उसे मालूम होता है कि Levin मॉस्को में आया हुआ है और वो उसे ज़रूर प्रपोज़ करेगा। और Levin को भी ये बात मालूम है, हालांकि दूसरों को भी थोड़ा थोड़ा सस्पिशन है कि हाँ भाई ऐसा होगा। तो Kitty को इंतज़ार है Levin का और Levin जो है वो उसे प्रपोज़ करने जा रहा है। अब जवाब क्या होगा वो तो अभी हमें समझना चाहिए हैं। तो वो जाता है उसके घर, दरवाजे पर दस्तक देता है और Kitty जो है वो उसे दूर से ही दिखाई जा, दे जाती है। तो वो धीरे धीरे अपने कदम बढ़ाता है और उसके नज़दीक जाके टेबल पे अपने हल्के से हाथ रखता है, उंगलियां रखता है और उससे इजहार करता है कि वो उससे शादी करना चाहता है। तो Kitty उसे जवाब देती है कि नो it can't be. बिल्कुल यही लाइन है, वो कहती है नो it can't be, यानी नहीं, ये नहीं हो सकता। और तभी जो है दरवाज़े से एक और आदमी एंटर करता है जिसका नाम होता है Alexie Vronsky. Alexie Vronsky जो है बहुत ही फैशनेबल आदमी है, जो कि मॉस्को में जो बड़ी सोसाइटीज़ होती हैं उसमें जो है उसका काफ़ी नाम है। बड़ी सोसाइटीज़ का मतलब उस वक्त रशिया में जो है वो पार्टीज़ वगैरह जो है हायर सोसाइटी में हुआ करती थी, उस उसमें जो ज़्यादा फैशनेबल होता है उसका बड़ा नाम होता था। तो वैसा ही है Alexie Vronsky, वैसा ही है हमारा Alexei. तो Alexei जैसे ही एंटर करता है उसके फैशनेबल एकदम कपड़े हैं और Kitty उसे देखते ही एकदम मुस्कुरा जाती है। और Levin जो है उसका तो दिल टूट गया, तो वो वहाँ क्या करता। फिर जैसे ही वो पीछे मुड़ता है तो Alexei को देख के उसका दिल जो है वो एकदम मतलब वो नफ़रत से भर जाता है। सोचता है कि अब उसका यहाँ से जाना ही बेहतर है। तो फिर वो जाने के लिए जो है कदम बढ़ाता है और पीछे देखता है मुड़ के कि इनका क्या है, यानी Kitty और Alexei का क्या है। और देखता है कि Kitty जो है वो Alexei को जो है वो देख देख कर मुस्कुरा रही है और उससे बातें कर रही हैं। और Levin जो है वो अपने टूटा दिल लेकर दरवाजे से बाहर निकल जाता है। और फिर हालांकि वो बहुत सारे काम कर रहे हैं मॉस्को आता है, लेकिन कोई भी काम नहीं करता और तुरंत ही जो है वो मॉस्को छोड़कर अपने देहाती इलाके में जो है जहाँ उसका घर है चला जाता है।
लेकिन होता क्या है इसके बाद? इसके बाद ये होता है कि डॉली की शादी जिससे हुई है, यानी Kitty की जो बड़ी बहन है, उनकी शादी हुई है स्तेपान ओब्लोंस्की। ओब्लोंस्की का जो चक्कर है उनके बच्चे पढ़ाने वाली एक मैडम के साथ हो जाता है। तो डॉली स्तेपान ओब्लोंस्की की बहन को ख़त लिखती हैं जिनका नाम है Anna Karenina. Anna Karenina Saint Petersburg में रहती हैं और उनकी शादी एक बहुत बड़ी बहुत बड़े एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन में जो एक इंसान है उनसे हुई है और उनकी उम्र में जो है काफ़ी फासला है। तो डॉली उन्हें ख़त लिखती हैं एना को कि भाई आपका जो भाई है वो इस तरीके से इस तरह की हरकतें कर रहा है, तो आप मॉस्को आएँ और ज़रा उन्हें समझाएं। तो एना जो है वो ट्रेन पकड़ती हैं और घर जो है अपने भाई को समझाने के लिए आ रही होती हैं। वहाँ एक औरत से ट्रेन में उसकी उनकी मुलाकात हो जाती है और वो औरत कोई और नहीं बल्कि एलेक्सी व्रोन्स्की की माँ होती हैं। सेंट <clears throat> Saint Petersburg से जब वो मॉस्को आती हैं तो वहाँ स्टेशन पर स्तेपान ओब्लोंस्की अपनी बहन Anna Karenina को लेने पहुँचता है और वो उन्हें आवाज़ देता है। तो जैसे ही वो वहाँ जाता है तो वहाँ एक और इंसान को खड़े पाता है और वो कोई और नहीं बल्कि एलेक्सी व्रोन्स्की होता है जो कि अपनी माँ को लेने आया है। तो एलेक्सी व्रोन्स्की की माँ और Anna Karenina जो है वो साथ साथ ट्रेन में आई हैं। वो अब से पहले एक दूसरे को नहीं जानती थी, लेकिन यहाँ जब वो एक साथ ट्रेन से उतरती हैं तो स्तेपान ओब्लोंस्की और एलेक्सी व्रोन्स्की इनकी भी आपस में जान पहचान हो जाती है, क्योंकि वो साथ साथ उतरती हैं तो आपस में सब लोग मिल लेते हैं। फिर व्रोन्स्की एना को देख के जो है वो उसके दिल में कुछ होता है और फिर वो पलटकर उसे देखता है और वो भी एक बार उसे पलटकर देखती है, है ना। दो समझाने तो दूसरे को आए लेकिन यहाँ कुछ और ही हो रहा है। फिर एना जो है वो घर आती है अपने भाई के, है ना, जिसका नाम स्तेपान ओब्लोंस्की है, और वहाँ पर अ, उन्हें समझाती है कि ऐसा नहीं करना चाहिए। साथ के साथ उसे यानी डॉली को भी समझाती है कि भाई तुम्हें जो है अपना घर परिवार सही से रखना चाहिए, है ना। तो वो यहाँ समझा रही हैं, लेकिन आखिर आखिर चल के उन्हें अपने दिल को भी समझाना पड़ेगा जो कि नहीं समझता। फिर एना जो है अगले दिन एक पार्टी होती है उसमें जाती हैं और वो पार्टी जो है बहुत बड़ी पार्टी होती है और उस वक्त जो रूस में पार्टी होती थी उन्हें बॉल बोला जाता था, B A double L ball. और उसमें बड़े बड़े लोग शिरकत करते थे, नाच गाना होता था, बहुत शानदार खाना पीना होता था, है ना। और लोग जो हैं वो उस वक्त के फ्रांस के जो बड़े बड़े फैशन डिज़ाइनर होते थे वो पर्सनली उन्हें एम्प्लॉयड करते थे और उनसे कपड़े सिलवाते थे उन्हीं पार्टियों में नाचने और गाने के लिए। तो जब वो पार्टी होती है तो उसका बहुत बड़ा नाम होता है कि हाँ भाई ये पार्टी होने वाली है। तो एना से जो है वो पूछा जाता है कि क्या आप वहाँ जाएंगी, यानी डॉली ये सवाल करती है। तो एना कहती है कि हाँ नहीं मैं नहीं जाऊंगी। जबकि दूसरे दिन जो है वो तैयार होकर बैठ जाती है, <laughs> यानी कि उसने मना किया लेकिन वो जाने के लिए तैयार है। तो फिर वहाँ जो है उस पार्टी में सभी लोग आते हैं।
Levin उस पार्टी में नहीं आता। Kitty उस पार्टी में जाती है और एलेक्सी व्रोनस्की उस पार्टी में होता है और एना भी होती है। और <clears throat> उस वक्त की जो पार्टी होती है, देखिए वहाँ स्यूटर भी देखे जाते हैं। स्यूटर यानी कोई जवान लड़की है तो या जवान लड़का है तो जब वो वहाँ आपस में मिलेंगे तो वहाँ उनका मैच हो जाता है, यानी एक दूसरे को देख लेते हैं और इंट्रोडक्शन हो जाता है तो फिर शादी तक जो है वो बात आगे बढ़ जाती है। तो ये चीज़ भी जो है वहाँ हाई सोसाइटी में मतलब देखी जाती थी कि बॉल पार्टीज़ रखना है तो इसका मतलब है कि जवान लड़के लड़कियों को जो है वो थोड़ा इंट्रोड्यूस किया जाए जिससे कि उनकी शादी बन सके। तो यहाँ Anna Karenina जो है वो बहुत ही शानदार कपड़े पहन के जाती हैं और उनकी ड्रेस जो है वो एकदम ब्लैक कलर की होती है, जो कि कोई भी वहाँ उस तरह की ड्रेस नहीं पहने होता और वो पूरी पार्टी में एकदम अलग ही दिखाई देती हैं। कोई भी लड़की उनकी जैसी खूबसूरत नहीं होती, वो मतलब उनकी ड्रेस चमक रही होती है, साथ के साथ उनका जो ऑरा है वो इस तरीके का है कि लोगों को अट्रैक्ट करता है, not only man but women as well, यानी कि मर्द को ही नहीं बल्कि औरतों को भी अट्रैक्ट करता है। और Kitty जब उसे देखती है तो दिल में जो है वो मतलब हसद की भरमार होती है। फिर एलेक्सी व्रोनस्की उस पार्टी में आता है तो उसकी नज़र किसी और पे नहीं होती बल्कि Anna Karenina पर होती है। हालांकि वो सूट यानी पीछा कर रहा है Kitty का और Kitty भी यही समझ रही है कि शायद वो उसी से शादी करेगा और वो घर भी उसी के गया था, लेकिन ऐसा नहीं है। हम्म, तो यहाँ वो पूरी पार्टी में एना का ही पीछा करता है, उसी के साथ डांस करने के लिए उतावला रहता है और एना उसके साथ डांस नहीं करती। और जब पार्टी ख़त्म हो जाती है तो Kitty को हम देखते हैं कि वो पार्टी में इधर से उधर इधर से उधर बस घूमती रहती है अपने दिल को थामे हुए। <laughs> यानी उसका भी दिल यहाँ टूट गया है और एलेक्सी व्रोनस्की अब उसका नहीं रहा। और पार्टी ख़त्म होने के बाद एना जो है वो बिल्कुल एकदम बदल जाती है। वो अपने भाई के घर जाती है और वो सोचने लगती है कि उसे जल्दी से जल्द जो है वो सेंट पीटर्सबर्ग चले जाना चाहिए, क्योंकि वो जानती है कि आ, क्या होने वाला है और वो शादीशुदा औरत है ना, और उसके एक आठ या नौ साल का बच्चा भी है, तो उसे यहाँ से चले जाना चाहिए। तो जब वो ट्रेन पकड़ती है सेंट पीटर्सबर्ग के लिए तो बीच रास्ते में जो है आ, वो प्लेटफॉर्म पर कुछ आ, मतलब उसका मन थोड़ा अजीब सा रहता है, तो वो प्लेटफॉर्म पर हवा लेने के लिए, खुली हवा लेने के लिए थोड़ी देर के लिए ठहर जाती है। लेकिन देखती है कि दूर एक परछाई खड़ी है और वो उस परछाई के नज़दीक जाने लगती है और धीरे धीरे वो परछाई भी उसके करीब आती है और वो समझ जाती है कि वो कोई और नहीं बल्कि एलेक्सी व्रोनस्की ही है, यानी कि वो ट्रेन में उसका <laughs> पीछा कर रहा था। और फिर एना उससे कहती है कि तुमने ऐसा क्यों किया? तब एलेक्सी व्रोनस्की कहता है कि क्या तुम नहीं चाहती?
तो वो कहती है, वो कोई जवाब नहीं देती। कोई जवाब नहीं देने का मतलब मैंने, मैं <laughs> मैं अपने मन से क्या बताऊँ कि इसका क्या मतलब है। हालाँकि मैं तो जानता हूँ कि इसका क्या मतलब है, ना का मतलब भी मैं जानता हूँ, हाँ का मतलब भी जानता हूँ, और कुछ जब नहीं कहा तब भी मैं जानता हूँ कि उसका क्या मतलब है। ये मैं आपको नहीं बताऊँगा, ठीक है। तो वो वापस जो है अपनी ट्रेन में आके बैठ जाती है और सेंट पीटर्सबर्ग चली जाती है और वहाँ फिर ये रिलेशन जो है वो शुरू हो जाता है। तो हमारी कहानी जो है वो एलेक्सी व्रॉन्स्की और Anna Karenina की नहीं है, बल्कि मैं उसी सीन को जो है दोहराना चाहता हूँ जिससे हमने अपनी कहानी शुरू की थी। तो Kitty का दिल टूटने के बाद जो है वो बहुत ही मायूस हो जाती है और धीरे-धीरे उसकी सेहत जो है वो ख़राब होने लगती है। तो उसकी सेहत का ख़राब होना या उसका मायूस होना किस वजह से है, और ऐसा बहुत लंबे वक्त तक चलता है, यानी कई सालों तक चलता है। हर डॉक्टर जो है उसका इलाज करता है और उसमें नाकामयाब रहता है। हम्म, उसके घर वाले हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि वो ठीक हो जाए, लेकिन वो ठीक नहीं होती और दिन प दिन उसकी सेहत जो है वो गिरने लगती है। तो इसकी वजह क्या है? आ, क्या इसकी वजह ये है कि Levin जो उसे बहुत तहे दिल से चाहता था उसने उसे रिजेक्ट कर दिया, क्या ये वजह है? या फिर ये वजह है कि एलेक्सी व्रॉन्स्की जिसे वो चाहती थी, जो उसे परसुएट कर रहा था, उसने उसका दिल तोड़ दिया, इस वजह से वो इस हालत में है, है ना? ये दोनों बातें सोचने वाली हैं। फिर उसे जो है कोई सजेस्ट करता है, यानी Kitty को, कि भाई उसके माँ बापों को, कि उसे जो है वो स्विट्ज़रलैंड जाना चाहिए इलाज के लिए, शायद वो वहाँ ठीक हो जाए। तो Kitty मना करती है, लेकिन Dolly के कहने पे जो है, जो उसकी बड़ी बहन है, वो स्विट्ज़रलैंड चली जाती है और वहाँ से उसमें थोड़ा बदलाव होता है, यानी उसके नेचर में थोड़ा बदलाव होता है। सेहत नहीं सुधरती, वो हमेशा गमगीन रहती है, उदास रहती है। मेरा ख्याल ये है कि वो एलेक्सी, वो अपने, वो खुद अपने दिल को नहीं जानती। मैं इस कहानी को पढ़ के ये समझता हूँ कि मतलब वो हमेशा से Levin से ही प्यार करती थी, लेकिन एलेक्सी व्रॉन्स्की फैशनेबल था तो वो उसे कुछ वक्त के लिए अट्रैक्ट किया, है ना। Dolly को एलेक्सी व्रॉन्स्की कभी पसंद नहीं था, हालाँकि उनकी माँ को जो है एलेक्सी व्रॉन्स्की फैशनेबल होने की वजह से काफ़ी पसंद था, लेकिन Kitty जो है वो अपने दिल को ठीक से नहीं समझ पाई इस दौरान। तो जब वो स्विट्ज़रलैंड से वापस आती है तो कुछ वक्त मॉस्को में रहती है और Dolly जो है वो उसका गांव देहात में घर है। असल में रशिया में जो लोग रहते हैं वहाँ पर जब कि एक्सट्रीम वेदर हो जाता है, है ना, एक्सट्रीम वेदर होता है रशिया में, तो लोग जो हैं वो देहात की तरफ चले जाते हैं। तो एरिस्टोक्रेटिक फैमिली जो होती है उनके गांव में भी घर हुआ करते थे, तो वो गांव चली जाती है। तो जब Dolly गांव चली जाती है तो Kitty मॉस्को में होती है, तो वो उसे भी ख़त लिखती है कि वो भी जो है वो गांव आ जाए। तो Kitty गांव ही जा रही होती है। तो जब वो स्टेशन से अपनी बहन डॉली के घर जा रही होती है तो तब रास्ते में उसकी मुलाकात होती है, मुलाकात नहीं बल्कि एक नज़र मिलती है Levin से। तो ये है हमारी कहानी, ठीक है, और ये है इस scene का मतलब। मेरा ख्याल है ये scene जो है आगे चल के इस पूरी कहानी को ही बदल देता है। अगर ये scene ना होता तो आगे चल के, मतलब अगर ये scene ना हो तो होगा क्या कि Levin जो है वो किसी और लड़की से शादी कर लेगा मजबूरी में, कि उसने तो रिजेक्ट कर दिया ना भाई, अब वो क्या करे वहाँ जाए, और उसे पता भी नहीं कि मॉस्को में चल क्या रहा है। और आज आजकल का ज़माना तो है नहीं ये फ़ोन कर दिया जाए, है ना, या कुछ और कर दिया जाए, तो व्हाट्सअप <laughs> करते हैं तो वो, है ना, तो फिर वो क्या करता है, क्या करे भाई, उसे कुछ ना कुछ ज़िंदगी तो आगे बढ़ानी है ना। तो अगर ये scene ना हो तो फिर हो सकता है कि वो शादी कर ले और शादी करने के बाद पूरी कहानी ही बदल जाए और फिर कहानी पढ़ने का वो मज़ा ही ना रहे कि हाँ ये कहानी है। तो इस scene के बाद जो है आगे चल के क्या होता है ये मेरा ख्याल है मैं आपको <laughs> अगले किसी और, किसी और एपिसोड में बताऊंगा। और फिर से उनकी यहाँ मुलाकात होती है मॉस्को में और Levin जो है वो फिर से उन्हें प्रपोज़ करता है। तो क्या Kitty ने उसे एक्सेप्ट किया <laughs> या नहीं किया, ये तो हम अगले ही किसी एपिसोड में जानेंगे। और साथ के साथ Anna Karenina और Vronsky का आपस में क्या हुआ ये भी हम किसी एपिसोड में जानेंगे। और Vronsky और Anna का एक बहुत शानदार scene है जिसमें कि जो Anna है वो Vronsky का एक आ, मतलब हॉर्स रेस देखने जाती हैं, घुड़दौड़ देखने जाती हैं, जहां पर वो बैठी होती हैं अपनी सहेलियों के साथ, साथ के साथ उनके हस्बैंड कार्निन भी बैठे होते हैं। कार्निन को मालूम है कि ये Vronsky को ही देखने आई हैं और Vronsky को ही मालूम है कि ये Anna जो है मेरे ही लिए आई है। तो इस scene में होता क्या है, कार्निन एक टक Anna को देखता है, Anna Karenina को देखता है, कार्निन जो है उनके हस्बैंड है, तो एक टक Anna को देखता है, Anna एक टक Vronsky को देखती हैं। Vronsky जब अपना घोड़ा दौड़ाता है तो वो घोड़ा जो है गिर जाता है और वहाँ Anna जो है वो इतनी तेज़ी से जो है उन्हें आवाज़ लगाती हैं और साथ के साथ रो भी देती हैं। तो यहाँ उनके जो अफेयर का पिटारा है वो खुल जाता है, वो सब लोग जान जाते हैं कि इनके रोने की वजह क्या है। भाई Vronsky तो उनका कोई अपना नहीं ना, कार्निन उनका शौहर है, तो उसके लिए रोए ना, तो उनके लिए रोने का क्या मतलब है। तो ये कहानी वहाँ खुल जाती है। तो वो scene भी बहुत लाजवाब है। तो आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया इतनी मोहब्बत से सुनने के लिए, बहुत thank you very much.